अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to our channel जिसका नाम है ज़िंदगी वही सफ़र नया। मैं सलमा अजमल हाजिरा अजमल के साथ आप लोगों का हमारे किचन में welcome करती हूँ। और आज हम बनाने जा रहे हैं keema kachori. तो उसके लिए इंग्रेडिएंट्स क्या क्या चाहिए चलिए देख लेते हैं। आप या तो ये ब्रेकफास्ट या इवनिंग टाइम स्नैक्स के टाइम पे भी खा सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इंग्रेडिएंट्स क्या क्या चाहिए। हमने यहाँ पे मैदा ले ले लिया है और नमक आप स्वाद अनुसार आप ऐड कीजिए और यहाँ पे थोड़ी अजवाइन, और इसमें खस्तापन आने के लिए हम यहाँ पे एक टेबलस्पून घी ऐड करेंगे। और आटे को घी के साथ अच्छे से रब करेंगे हाजिरा, ताकि हमारी kachori जो है अच्छे से खस्ता आ जाएगी। तो सबको अच्छे से मिक्स कीजिए, एक अच्छा मिक्स दीजिए।
Your own hands can land your own brand, and damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're proud.
सख्त है ना ज़्यादा गीला है। ऊपर ऑयल ग्रीस करेंगे और इसको थर्टी मिनट्स के लिए रेस्ट पे रख देते हैं। देखिए ग्रीस कर लिया है, अभी इसको रेस्ट पे रखेंगे
कितने मिनट्स?
Thirty minute.
Okay
तो हमने आटा गूंद कर रेस्ट के लिए रख दिया है। तो चलिए अब उसकी स्टफिंग जो कीमा के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए चलिए वो देख लेते हैं। हाजिरा हमने सिर्फ एक टेबलस्पून तेल लिया हुआ है, क्योंकि स्टफिंग है तो कम ही तेल जाएगा। चूल्हे को करेंगे ऑन। यहाँ पे देखिए हमने लहसुन अदरक दोनों को बारीक चॉप किया हुआ है। या तो आप पेस्ट भी ले सकते हैं, लेकिन ये जो अंदर स्टफिंग में थोड़ा थोड़ा अदरक आएगा तो अच्छा लगेगा, इसीलिए हमने दोनों को बारीक कट किया हुआ है। दो हरी मिर्च, एक मीडियम साइज प्याज, कीमा, और यहाँ पे मसाले इसमें लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, चाट मसाला, ज़ीरा पाउडर, कोरिएंडर पाउडर। यहाँ पे आप चाहे तो काली मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने वाइट पेपर पाउडर लिया है, गरम मसाला, मैंगो पाउडर, और यहाँ पे हमने भुना कुटा थोड़ा सा धनिया यूज़ किया है, नमक स्वाद अनुसार। तो हम हमारा पैन गर्म हो गया है। क्या करेंगे, पहले लहसुन को ऐड करेंगे। लहसुन और अदरक को एक एक थर्टी सेकेंड्स के लिए सौटे करेंगे हाजिरा।
ओके
और हमारी हरी मिर्च ऐड करेंगे। और अभी करेंगे प्याज को कुछ भूनेंगे नहीं हाजिरा, सिर्फ डायरेक्ट कीमा सब ऐड कर देंगे, क्योंकि जो अंदर kachori के अंदर थोड़ा थोड़ा क्रंचीपन प्याज का आएगा तो अच्छा लगेगा। तो इसीलिए इसको ना रेड ब्राउन ऐसा कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ ये भी थर्टी सेकेंड सौटे करेंगे।
ओके.
अभी हमारा कीमा ऐड करेंगे।
हमारा कीमा अच्छे से पानी छोड़ रहा है। इस पोजीशन पे क्या करेंगे, जो हमने सारे मसाले लिए हैं सारे एक साथ ऐड करेंगे। देखिए अच्छे से हमने मसालों को मिक्स कर दिया है। अभी तीन से चार टेबलस्पून पानी उतना ऐड करें। तो अभी इसको मीडियम आंच पे, धीमी आंच पे पाँच से छः मिनट अच्छे से पकाएंगे। तो चलिए चेक करते हैं, पाँच मिनट हो गए हैं, चेक करते हैं कि क्या हालत है हमारे कीमे की। देखिए पानी सूख गया है अच्छे से, जो थोड़ा पानी बचा हुआ है इसको भी हम हाई फ्लेम पे क्या करेंगे, हमारा कीमा भी गल गया है, हाई फ्लेम पे इसको सुखा लेंगे। तो चलिए कीमे को सुखा कर मिलते हैं। और अगर जिसके पास, किसी के पास भी मैंगो पाउडर नहीं है वो इस टाइम पे क्या कर सकते हैं, नींबू का रस डाल सकते हैं, दो से तीन टेबलस्पून। देखिए हमारा कीमा अच्छे से ड्राई हो गया है। अभी क्या करेंगे, जैसे ही हमारा कीमा ठंडा हो जाएगा और थर्टी मिनट्स कंप्लीट हो जाएंगे, kachori बनाना स्टार्ट करते हैं। मिलते हैं थर्टी ये कंप्लीट ठंडा होने के बाद। थर्टी मिनट्स कंप्लीट हो गई, ये भी ठंडा हो गया है और इसको भी हमने एक मिनट अच्छे से मालिश की है हजीरा, ताकि हमारा आटा अच्छा सा लचकीला हो जाए।
ओके।
और यहाँ पे चूल्हे को हमने ऑन कर लिया है, सिम पे रखेंगे। और यहाँ पे अब जितना देखिए मैं साइज साइज इतना लूँगी हजीरा, ना ज़्यादा कम ना ज़्यादा लूँगी। इसको अच्छे से एक बोल शेप कर लेंगे। और तेल को हमें ज़्यादा गर्म भी नहीं करना है, मीडियम गर्म ही करेंगे।
ओके।
हाँ देखिए इतना साइज़ का मैंने टिक्की बना ली है। इसको एडजस्ट में बेलेंगे, बस ये जो एडजस्ट है सिर्फ इसी को बेलेंगे। हाँ देखिए एडजस्ट को हमने बेल लिया है। अभी स्टफिंग करेंगे।
इतना बड़ा काफ़ी है?
हाँ काफ़ी है, जितनी आपको स्टफिंग चाहिए उसके हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं।
ओके।
तो मैंने दो टेबलस्पून उतना डाला है। जैसे मोमोज़ को करते हैं वैसे ही इसको अच्छे से सील करना है।
जो ऊपर का एक्सेस है उसको निकाल लेंगे और इसको देखिए बस हल्के हाथों से, हाँ इसको ऐसे प्रेस करेंगे, ना बेलेंगे ना कुछ करेंगे, बस हो गई हमारी।
बस, और ज़्यादा नहीं करना है।
हाँ, नहीं करना है। यहाँ पे देख लीजिए मीडियम हो गया है। अगर चेक भी करना है आपको थोड़ा आटा, हाँ देखिए आराम से बबल्स आ रहे हैं। जब हमने डाला आराम से बबल आ रहे हैं। तो इसी पोजीशन इसी टाइम पे हम क्या करेंगे, हमारी टिक्कीज बनाते जाएंगे, रखते जाएंगे।
ओके, तो धीमी आंच में ही बनेगा ये।
हाँ, धीमी आंच में, ताकि अच्छे से खस्ती बने।
ओके
और पंद्रह मिनट आराम से लेगा हाजिरा वो सारा पकने के लिए।
ओके
अभी डिस्टर्ब कुछ नहीं करेंगे। जैसे ही वो अच्छे से पककर थोड़ा हो जाएगी सख्त। अब मैंने मीडियम तेल लिया है, अगर आप ज़्यादा लोगे तो नीचे जाएगी, ऊपर होगी, फ्लो होगी।
ओके, ये इतना काफ़ी होगा तेल?
ज़्यादा लेंगे तो अच्छा है।
ओके ठीक है,
सारे वैसे ही करेंगे हाजिरा।
एक दो मैं पकड़ लेती हूँ।
हाँ, आप चाहें तो बिना बेले भी इसको हाथ से ही ऐसे ऐसे जैसे पराठे में करते हैं वैसे भी कर सकते हैं।
तो चलिए सारे बनाकर मिलते हैं। I hope कि मैंने दो प्रॉपरली आप लोगों को बता दिया है। तो ये अभी पंद्रह मिनट तक बनेंगे सलमा।
हाँ, उलट पुलट कर आराम से।
ओके ठीक है, मैं जैसे ही फ्लिप होता है मैं पकड़ती हूँ इसको, तब तक पकने देते हैं। और ये देखिए पहली वाली जो हमने डाली थी उसको मैं फ्लिप कर रही हूँ और ये कुछ इस तरह का ब्राउन कलर आया है इस पर। सलमा इसको
हाँ, उसको भी कर दीजिए।
नहीं, हाँ बस हल्का सा।
हल्का सा आया है तो फिर से उलट पुलट कर करेंगे।
ओके, ये अभी अभी पड़ा है तो इसको बाद में उल्टेंगे। और यही पहली वाली को फिर हम एक बार पलटेंगे। देखें सलमा हो गया क्या इसका?
नहीं, हाँ
और पकना है। ओके, और ये देखें ये दोनों ऑलमोस्ट हो गए हैं ना सलमा?
बन गई। हाँ, तो इसको निकालते जाएंगे।
और हमने यहाँ पे बना लिए हैं, इसको रख देते हैं।
अब डायरेक्टली मिलते हैं इसके सारे बन जाने के बाद। चलिए बाय। और देखें मेरी तरह जो भी किचन में इस तरह की गलतियां करते हैं ना, ये मैंने कर दिया तो सलमा को इससे थैंकफुली सलमा thanks भी कह सकती हैं मुझे, क्योंकि उन्हें एक टिप याद देना याद आ गया। आपको बताएं आज सलमा आपकी टिप एंड ट्रिक।
हाँ, जब आप इसको ऐसे प्रेस करेंगे यहाँ पे सील हो जाएगा और आपको तेल में ये साइड ही डालना पड़ेगा हाजिरा। ऐसे ये तेल में, हाँ ऐसे डालेंगे तो ये खुल जाएगा, अगर ऐसे डालेंगे तो खुल जाएगा।
जैसे मैंने डाल दिया वैसे नहीं डालना है ना। ओके एक मिनट।
इसको इसी तरह से उल्टा वाला ये साइड जो साफ होता है वो साइड आपको ऊपर रखना है।
ओके तो मैंने ऐसे डायरेक्ट ऐसे ही डाल दिया था। ओके तो डालें सलमा,
हाँ देखिए मैं स्पेस बना लेती हूँ। हाँ देखिए ये इसको,
नीचे की तरफ छोड़ना है जो सील हुआ है।
हाँ यस, और आराम से पकाना है।
ओके
देखिए साइज़ में ये देखिए आराम से फूलेगा बाद में। ये देखिए अभी मैंने डाला है, ये फूला नहीं है, तो जितना देर से पकेगा फूलेगा। और खस्तापन भी देखिए, आवाज़ भी आ रहा होगा।
यस
सेम kachori आपको जैसे बाज़ार में मिलती है वैसे।
सलमा रेडी? मुझे मुंह में पानी आ रहा है, टेस्ट करना है मुझे जल्दी।
हाँ
We are ready Salma?
Yes, एक मिनट हाजिरा, मैं कट करके भी बता देती हूँ कि कैसी बनी है।
Yes we are good to go. Okay
हाँ तो
yes चलें, आइए खाने मिलते हैं, आ जाएं सब।
हाँ
<laughs> तो गाइस चलिए हमारा एक बेहतरीन सा ब्रेकफास्ट की रेसिपी आप लोगों के साथ मैं खा के बताती हूँ कैसी है, जो हमेशा यही करती हूँ। तो ये अब एज अ स्नैक भी खा सकते हैं, लेकिन खीमा जाता है वो वाली kachori भी एक बार बनाएंगे, है ना सलमा?
हाँ,
यस, तो वो जो है स्पेसिफिक स्नैक ही बना के खा सकते हैं।
जिसमें दही, इमली की चटनी,
यस, सारी वो चटनी वटनी सब। यहाँ पे तो मेन खीमा खीमा है तो काफी है, आपको चटनी वटनी की कुछ जरूरत पड़ेगी ही नहीं।
मिर्ची काफ़ी है।
और हाँ, I would like to say Salma, I am back to my yes the most actually मुझे मिला यही, this is my happy place.
Happy place.
वरना हम लिख अगर होता this is our happy place तो और ज्यादा अच्छा रहता है ना सलमा?
हाँ it's okay, जो मिला बेहतर है।
हाँ तो वो एक था। और एक सलमा इसको टेस्ट करने से पहले बता दूं मैं, हमारे घर में नया मेहमान आया है। कैसा लगा आपको ये टू टायर वाला स्टैंड मिला है मुझे। um, अब मुझे लगता है कॉस्ट, मतलब इसका जो कॉस्ट है थोड़ा ज्यादा, मतलब उतना हैवी है नहीं, लेकिन का, काम की चीज है ये। इसीलिए जब मैंने इसको रखा और बॉटल्स हमने रखा तो सलमा ने भी कहा हाँ बहुत अच्छा ही लग रहा है। तो एक्चुअली अच्छा लग रहा था, लेकिन पैसा थोड़ा ज्यादा चला गया, three thirty something, three twenty nine ऐसा गया था। तो नहीं। और ये देखें दूसरा मेहमान क्योंकि मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना अच्छा लगता है। तो ये क्या हो गया है, एक हैबिट काइंड ऑफ। ये मेरी छोटी बहन यहाँ पे घर के ही पास आए थे ये लोग लेकर, तो उसको ऐसे छोटी चीज़ों में बहुत ज़्यादा शौक है, तो मुझे मुझे जिद करके ये इसने ये लिया। और सलमा कह रही है कि ये बहुत काम की चीज़ है, देखते हैं सलमा कितना काम में लाती है इसको या फिर पैसा वेस्ट करती है। पैसा कुछ ज़्यादा नहीं गया है टू बी फ्रैंक, बस सौ रुपये सौ रुपये में आराम से मिल गया है ना सलमा, अफोर्डेबल।
अफोर्डेबल है। हाँ, बहुत अच्छा है।
हाँ, वही हम बाहर लेंगे तो उसी को अगर ऑनलाइन भी अगर मैं खरीदने बैठूं तो वही प्राइस जो है वो अगर चार सौ छह सौ भी बोल देंगे तो भी हम लोग ले लेते हैं।
डबल।
तो पैसे का कुछ नहीं है, पैसे बहुत स्वीटली उन्होंने सौ रुपए में दे दिया। और ऐसे सब जो है मैं भी बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ कि हमें ऐसा सपोर्ट करना चाहिए, बार्गेनिंग बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। और बिलीव में मैं बिल्कुल बार्गेनिंग नहीं करती हूँ, जहाँ पे मुझे लगता है कि हाँ करनी चाहिए बस वहाँ पे भी मैं बहुत बुरी हूँ, है ना सलमा, बार्गेनिंग में बहुत बुरी हूँ।
हाँ।
तो चलिए इसको टेस्ट करके बताती हूँ कि टेस्ट करना ज़रूरी है या नहीं, आप लोग ही बताएं, क्योंकि बने ही इतने मज़ेदार के हैं। सलमा ने जो काटा है मैं उसी को खा लेती हूँ, है ना सलमा?
हाँ।
ये ऑलरेडी सलमा ने दिखा दिया है, तो मैं इसी को टेस्ट करती हूँ। मैं मेयो के साथ खा रही हूँ गैस, ओके। कोई भी आप केचप ले लो या चटनी कुछ भी लगा के खा सकते हैं ना सलमा?
हाँ।
यस, बिस्मिल्लाह। अगेन हमारी सिजलिंग मिर्ची <laughs> मिर्ची ब्यूटीफुल। मैं वर्ड्स ना स्पीचलेस हो जाती हूँ कि चलो कुछ लगा है क्या?
नहीं, अभी हाँ चला गया।
नहीं ना, ठीक है। इतना जबरदस्त बना है ना, और ऊपर से ये मिर्ची बिल्कुल तीखी नहीं है। बहुत अच्छी है इस बार की मिर्ची। खीमा तो सलमा पॉइंट पॉइंट पे मिल रहा है, मतलब जो जो स्टॉप्स हमें चाहिए होता है हमारे जॉस में। हम्म बहुत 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 मजे का बना हुआ है, प्लीज बनाएं। सलमा मुझे एक बात बोलनी है गाइस, मैंने परसों मैं अपनी वीडियोस देख रही थी और रिसेंटली मैं भी सलमा की रेसिपी वाली वीडियोस देख रही थी, और जैसे कि खीमा पराठा ही, आज सलमा kachori बनाई है तो मुझे लगता है ये मुझे शेयर करना चाहिए।
हम्म।
खीमा पराठा मतलब पराठा मैं भी स्टफ्ड वाला कोई मैं नहीं बना सकती हूँ, मुझे मतलब उतना मैं प्रो नहीं अपने आप को फील करती हूँ, क्योंकि when you have a chef in the kitchen you feel like you are a back back bencher only, तो ऐसा होता। लेकिन जब मैंने देखा और मेरे में वो एक कॉन्फिडेंस बूस्ट हुआ कि yes I can do this, Salma ने इतना इजी पीजी बना दिया इसको। तो Salma I would love to say कि आप बहुत अच्छे से जो है अपनी कला को लोगों तक पहुंचा रही हो। ये मेरा एज अ सिस्टर नहीं बोल रही हूँ मैं, और मैंने फील किया एज अ व्यूअर, मैंने जब उसको देखा तो yes anyone can do this, मैंने ऐसा फील किया।
Thank you.
तो आप लोग भी बता सकते हैं कि ये मैंने जो कॉम्प्लीमेंट सलमा को दिया है ये सच वाला है नहीं है, क्योंकि आप लोग भी विटनेस हो के हम लोग ये जैसे सलमा आपको बताती है, तो मुझे ऐसा फील हुआ कि यस हम कर सकते हैं। तो कोई भी न्यू जो किचन में एंटर हो रहा है तो वो भी आराम से इसको कर सकता है। ये एक बताना था क्योंकि आज ये था और मुझे लगा कि ब, ब, क्या बोलते हैं, हाँ सिचुएशन भी सही थी, तो मुझे लगा कि शेयर करूं मैं आप लोगों के साथ।
शेयर करना था।
और बिना डाउट के बेहतरीन से kachori सलमा ने बनाई है, प्लीज एंजॉय करें। मयो ये चटनी आप फील ही नहीं करोगे कि खाना लगा के खाना जरूरी है। हम्म कीमा काफी है और ये मिर्च तो और भी सोने पे सुहागा।
कीमा काफ़ी है।
हम्म तो गाइस एक था सुबह सुबह आज हमें फिर से वही कहूंगी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का और जज़ाकल्लाह खैर सलमा का, फिर से हमें बना के खिला रही है सलमा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो please hit on click button और सब्सक्राइब भी कर दें और शेयर करें।
हिट ऑन लाइक बटन हाजिरा।
ओके, कुछ गड़बड़ी बोल दिया क्या मैंने?
हाँ हाँ, हिट ऑन बटन।
मजा जब खाते रहते हो तो कुछ और सोचता नहीं है, तो let me correct it again.
<laughs>
तो लाइक बटन पे क्लिक कर दें और सब्सक्राइब बटन अगर किसी ने नहीं क्लिक किया है तो please click on subscribe button as well. और हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर लें जो हमारी आईडी है zindagiwahisafarnaya। और प्लीज़ शेयर करें यार, जितना हो सके अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स हर एक के साथ प्लीज़ शेयर करें, उनको बताएं कि एक ज़िंदगी वही सफ़र नया चैनल भी है जिसे आपको सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और बहुत सारा प्यार देना है। ऐसे आप लोग हमारी तरफ से रिकमेंड कर दें। तो thank you, thank you so much. चलते हैं हम लोग, दुआओं में याद रखें और मिलेगी फिर एक मज़ेदार कोई भी रेसिपी या फिर शायरी या फिर आउटिंग, कुछ भी हो सकता है। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज, take care, love you all guys, bye bye, have a good day and actually have a good weekend. आपको कल ग्यारह बजे अपलोड कर देंगे ये वाला। Bye bye.